चलिए बच्चों, अभी आ, मेरे हिसाब से हम लोग पढ़ रहे थे रेडियस ऑफ कर्वेचर, और रेडियस ऑफ कर्वेचर में हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी थी। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर मैंने लास्ट क्लास में निकालना सिखाया था। मैंने आपसे बोला था कि बच्चों वेलोसिटी के परपेंडिकुलर एक्सेलरेशन निकालिए, याद दिलाता हूँ तरीका। वेलोसिटी के परपेंडिकुलर एक्सेलरेशन निकालिए और इसको इक्वेट कर दीजिए वी स्क्वायर बाई are से, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर आ जाएगा। डेफिनेशन वगैरह भी बताई थी कि कर्व के किसी भी पॉइंट पर अगर आपसे सेंटर ऑफ कर्वेचर और रेडियस ऑफ कर्वेचर पूछा गया है तो उस पॉइंट के पास पास दो नॉर्मल डाल दीजिए, डी एक्स डिस्टेंस पर जो मौजूद हैं उनका इंटरसेक्शन पॉइंट जो है वो centre of curvature of the curve कहलाएगा। ठीक है बच्चों। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि फिर मैंने आपको बताया था कि ओमेगा we velocity जितना एंगल घूमेगा उतना ही रेडियस वेक्टर एंगल घूमेगा, तो ओमेगा और वी और ओमेगा आर बराबर होगा अगर मैं सी से आर को मेज़र करूं तो। ठीक है, और सी से इस पॉइंट के डिस्टेंस को रेडियस ऑफ कर्वेचर कहते हैं। और फिर मैंने ये भी बोला था कि ओमेगा इंटू we की वैल्यू में ओमेगा की वैल्यू अब मैं we by are डाल सकता हूँ क्योंकि ये सर्कल में घूम रहा है ऐसा माना जा सकता है। तो यहाँ से V square by R normal acceleration के बराबर आ गया है। अब उसके बाद फिर मैंने बच्चों आपसे कहा था सर एक या दो सिमिलर क्वेश्चन करा दीजिए किसी टॉपिक पे, किसी टॉपिक के, इसी टॉपिक के, ठीक है। अब यहाँ पर फिर मैंने आपसे बोला कि रेडियस ऑफ कर्वेचर की वैल्यू क्या होगी, तो आपने इसको कैलकुलेट करके दिया था और वी और या यूँ कहें कि मैंने आपसे पूछा था तो रेडियस ऑफ कर्वेचर की ये वैल्यू आ गई थी। ठीक है, तो मैं अब आपसे आज रेडियस ऑफ कर्वेचर के कुछ क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, फिर आपको रेडियस ऑफ कर्वेचर का एक मैथमेटिकल फॉर्मूला बताऊंगा, उसको डिराइव भी करूंगा और उसके बाद ये चैप्टर क्लोज हो जाएगा। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्लास से हम वर्क पावर एनर्जी पढ़ेंगे और थोड़ी सी एनर्जी अपनी बढ़ाएंगे। ठीक है, अच्छा तो बच्चों Circular Motion की अगर बात करें तो क्वेश्चन शुरू करते हैं। हम्म, यहाँ से एक पार्टिकल को, ये क्वेश्चन मैं लास्ट क्लास में मैंने लिया था तो उसी का यूज़ कर सकते हो उस डाटा का। 50 मीटर पर सेकेंड से एक पार्टिकल को फेंका और 53 डिग्री है ना, 53 डिग्री एंगल पर वर्टिकल Circular Motion बेटा डब्ल्यू पी वर्क और एनर्जी में लास्ट में होगा। ठीक है, से फेंका गया टी बराबर ज़ीरो पर ये पार्टिकल फेंका गया बच्चों। Find radius of curvature, find radius of curvature on which particle travel, curvature of the curve on which particle travels at t equals to 1 second. 1 second पर जो पार्टिकल का कर्व की लोकेशन होगी वहाँ का रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। चलिए शुरू हो जाइए, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। आपका सिलेबस फास्ट हो इसके लिए मैंने रोहित गुप्ता सर से बोला है कि फ्लूइड स्टार्ट कर दें रोहित गुप्ता सर। तो रोहित गुप्ता सर आपको फ्लूइड पढ़ा देंगे और पुनीत सर जो है वो फिर ट्वेल्थ का चालू कर देंगे, है ना। तो इससे क्या होगा, थोड़ा सिलेबस फास्ट हो जाएगा और हमें भी काफ़ी बेनिफिट मिल जाएगा। रंजन बाबू ने आंसर बताया है thirty root two upon g cos forty five. Anyone else? Vertical circular motion मैंने बताया बेटा कब होगा, वर्क पावर एनर्जी के लास्ट में होगा वर्टिकल circular motion. हम्म, चलो जी टी बराबर वन सेकेंड पर देखें क्या, देखते हैं। हाँ, टी इक्वल्स टू वन सेकेंड पे पहले सबसे पहले ये देखो टी इक्वल्स टू ज़ीरो पर पार्टिकल के वेलोसिटी के दो कंपोनेंट, एक है फिफ्टी साइन फिफ्टी थ्री और fifty cos fifty three. Fifty cos fifty three thirty आएगा बच्चों और ये आएगा फोर्टी, ठीक है, इतना आ गया। अच्छा, अब क्या करना है, एक सेकेंड बाद इसकी वेलोसिटी तीस हो जाएगी, थर्टी, और इसकी वेलोसिटी भी तीस हो जाएगी बच्चों, हो जाएगी ठीक। अच्छा, तो रिजल्टेंट कह सकता हूँ मैं फोर्टी फाइव डिग्री पर होगा। तो स्टेप्स याद दिलाता हूँ। क्या स्टेप्स थे? स्टेप ये थे कि वेलोसिटी के परपेंडिकुलर एक्सेलरेशन निकालिए, step number one, find acceleration perpendicular to net velocity, किसी कंपोनेंट के नहीं, नेट वेलोसिटी, ठीक है। ब्रैकेट में उसकी वैल्यू को क्या बोलेंगे, ए एन। दूसरा, equate A N A N with v square by r, you will get the radius of curvature with this formula. ठीक, तो अगर मैं यहाँ पर बच्चों देखूँ कि एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या है तो बताइए ज़रा क्या होगी। तो एक्सेलरेशन तो इसका हमेशा ही जी डाउनवर्ड होता है बच्चों, जी डाउनवर्ड होता है कि नहीं होता, मतलब 10। ठीक, अच्छा ये आया परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, सारे एंगल 45 हैं तो ये एंगल तो 45 होगा ही होगा। तो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन का वेलोसिटी के परपेंडिकुलर कंपोनेंट होता है उसे नॉर्मल एक्सेलरेशन कहते हैं, जिसकी वैल्यू यहाँ पर जी बाई रूट टू होगी। ठीक, कंफर्म, इतनी बात समझ में आ गई। चलिए तो नॉर्मल एक्सेलरेशन की वैल्यू निकालते हैं। Normal acceleration is g by root two, that is ten by root two आ गया। अच्छा तो जरा फॉर्मूले में पुट करते हैं। तो ten by root two equals to v square by r. बच्चों वी वेलोसिटी कितनी होगी, 30 और 30 का रिजल्टेंट तो 30 रूट टू होगा। अच्छा अब इसका स्क्वायर करना है बच्चों, तो 30 इंटू 30 इंटू रूट टू का स्क्वायर 2 हो जाएगा। अच्छा ठीक है बच्चों, वी स्क्वायर बाई आर ये आया। तो यहाँ से रेडियस ऑफ कर्वेचर की अगर हम वैल्यू निकालते हैं तो वो वैल्यू आती है 180 root two metre. This is the radius of curvature of the particle at that instant. New student what to do, new student हो हैं आप तो अभी भी क्लास कर सकते हैं और नेक्स्ट क्लास में मैं वर्क पावर एनर्जी स्टार्ट करने जा रहा हूँ। ये क्लास NSEP के लिए बेसिकली चल रही है, तो आप कल से, अ, नेक्स्ट क्लास से क्लास स्टार्ट कर सकते हैं। क्या बच्चों किसी को कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिखें, वरना मैं आपको, अगर आपको समझ में आ गया है तो मैं जो अगला क्वेश्चन आपसे पूछने वाला है वो करके दिखाओ, मैं मान जाऊंगा आपको समझ में आ गया है। Mohammad Mikail sir please upload rotational motion all lectures. बेटा मैं वो अपलोड नहीं कर रहा हूँ, उसी चैनल पर जा कर के ना कमेंट सेक्शन पे आप लोग, अ, डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर भी मैं भी एक बार बोल दूंगा ना। अंशित सॉरी सर लेट हो गया, हाँ? चलो कोई बात नहीं। हाय प्रिंस, प्रिंस सर NSEP और JEE एडवांस का लेवल सेम है क्या? नहीं बेटा, NSEP का लेवल, अ, से ऊपर है JEE एडवांस का लेवल, और फिर उसके भी ऊपर है INPHO का लेवल, और उसके भी ऊपर है IPHO का लेवल, अगर लेवल वाइज बात करें तो। तो बच्चों ये समझ में आया कि नहीं आया? अगला क्वेश्चन नहीं समझ में आया। प्रिंस रॉय, आप तो आज ही आपने क्लास अटेंड की तो आपको कैसे समझ में आएगा बच्चों, है ना? पहले से पढ़ रहे होते तो ज़रूर समझ में आता, अभी तो पॉसिबल नहीं है। तो मैं रिपीट कर देता हूँ बच्चों, फिर भी प्रोजेक्टाइल Motion या कोई भी कर्व अगर है, कोई भी कर्व है, तो उस कर्व पर सबसे पहले वेलोसिटी निकालें। उस वेलोसिटी, उस वेलोसिटी के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में एक्सेलेरेशन का कंपोनेंट निकालें। तो हमें पता है कि पार्टिकल का एक्सेलेरेशन हमेशा जी डाउनवर्ड होता है। चूँकि ये एंगल 45 है बच्चों, तो ये वाला परपेंडिकुलर कंपोनेंट भी 45 पर होगा, जी बाई रूट टू होगा। अब इस परपेंडिकुलर एक्सेलेरेशन को वी स्क्वायर बाई आर से इक्वेट कर दे, जहां पर आर आपको रेडियस ऑफ कर्वेचर की वैल्यू दे देगा, यानी कि रेडियस ऑफ कर्वेचर की वैल्यू क्या होगी, V square by A M. Clear है बच्चों? चलिए अगला क्वेश्चन पूछता हूँ, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। Question number 2, find radius of curvature, find radius of curvature, curvature at t equals to 2 second. चलिए 2 सेकेंड पे बताइए रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना होगा, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं भाई। हाँ भाई, एट्टी रूट टू। थोड़े दिन तक क्लास चलाएंगे, उसके बाद फिर क्लास बंद कर देंगे, क्योंकि टेंथ के एग्ज़ाम बच्चों के होते हैं, इस कारण से थोड़े दिनों का गैप दे देंगे एग्ज़ाम टाइम में। आर ओ ने कुछ आंसर बताया है one thirty root thirteen by three, ये आर ओ का आंसर आया है। ओके, कुमार रॉय का एट्टी रूट टू आया है। अच्छा, अंशित का आया है सिक्सटी रूट टू, रंजन का आया है one thirty root thirteen by three, Preet Bansal का आया है टेन रूट थर्टीन। ओ भैया एक ही आंसर पर टिको यार, सब लोग अलग अलग निकाल लो, कैसे काम चलेगा यार। हम्म, one thirty root thirteen by three. आ, Ranjan Kumar और प्रीत बंसल का आंसर मैच कर गया है, तो मैं फिर आगे बढ़ता हूँ। One thirty root thirteen by three Shaurya Bhargava का भी आंसर है। Okay, Preet Bansal sorry sir thirteen, पता नहीं क्या लिख रहा है ये नालायक। चलिए ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। भाई इस तरीके के क्वेश्चन क्लास में अभी पूछ-, मैं नहीं इंटरटेन कर पाऊँगा। राशि आहूजा का है नाइन्टी रूट टू, रोते हुए काफ़ी। हम्म, चलिए फिर शुरू करते हैं, देखते हैं कि रेडियस ऑफ कर्वेचर दो सेकंड पर क्या आता है। ठीक है, तो बच्चा ये है पार्टिकल का, ये है फ्लोर, पार्टिकल को फेंका था कितनी वेलोसिटी से, 53 से 50 मीटर पर सेकेंड से 53 डिग्री एंगल पर, और हमने आपसे पूछा था t बराबर 2 सेकेंड पे, तो यहाँ पर एक कंपोनेंट था 40, ये कंपोनेंट था 30। दो सेकेंड बाद, दो सेकेंड बाद इसकी वेलोसिटी हो गई कितनी, 20, और इसकी वेलोसिटी बच्चों कितनी रहेगी, 30। ठीक है, मैं यूट्यूब नहीं छोड़ने वाला, चिंता मत करो। मैं तो, मैंने क्या बोला था, मैं शुरू से अभी तक यही बोलता आ रहा हूँ, जब तक मैं पूरा फिजिक्स का सिलेबस नहीं कंप्लीट कर लेता तब तक मैं नहीं छोड़ूंगा, चाहे एक भी बच्चा ना आए चाहे, मैं तो पढ़ाता रहूँगा। ठीक है, तो ये है रिजल्टेंट वेलोसिटी का डायरेक्शन, मान लेते हैं v। ठीक है, इसकी वैल्यू हम निकाल सकते हैं रूट ट्वेंटी का स्क्वायर प्लस थर्टी का स्क्वायर, और ये एंगल ले लेते हैं थीटा।
अब नेट एक्सीलरेशन का डायरेक्शन बच्चों क्या रहेगा? नेट एक्सीलरेशन का डायरेक्शन डाउनवर्ड होगा, जी, जी की वैल्यू है 10। हमें चाहिए वेलोसिटी के परपेंडिकुलर कंपोनेंट, तो बच्चा पार्टी ये थीटा, तो ये 90 माइनस थीटा, तो ये वाला एंगल थीटा होगा। तो जी का कंपोनेंट वेलोस-, नेट वेलोसिटी के परपेंडिकुलर कितना होगा? जी कॉस थीटा। इसको हम बोलेंगे नॉर्मल एक्सीलरेशन ए एन, और ये बराबर होगा वी स्क्वायर बाई आर के। तो यहाँ से रेडियस ऑफ कर्वेचर की वैल्यू आती है V square upon g cos theta. ठीक है बच्चा पार्टी, वी स्क्वायर की वैल्यू ये देखिए root twenty square plus thirty square का रूट का फिर स्क्वायर कर दो तो क्या हो जाएगा भैया, चार सौ प्लस नौ सौ अपॉन दस। कॉस थीटा की वैल्यू, कॉस थीटा की वैल्यू कैसे निकालें जरा देखें तो सही। ये है थीटा, ये है थीटा, ये है ट्वेंटी और ये है थर्टी, तो ये आया टू, ये आया थ्री। ठीक है, तो कॉस थीटा की वैल्यू कितनी आ रही है, थ्री बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो three upon root over nine plus four. ठीक, चलिए यहाँ से देखते हैं कितना आता है बच्चों। तो ये आया thirteen hundred divided by ten, three, और ये ऊपर गया तो रूट थर्टीन हो गया। ठीक, ओहो हो, आंसर आता हुआ दिख रहा है, ये कैंसिल। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर आता है बच्चों one thirty root three divided by three, तो इसको लिख सकते हैं one thirty, one thirty divided by root three, ये भी लिखा जा सकता है ना भाई। तो ये है रेडियस ऑफ कर्वेचर, ये वैल्यू है, नो हो गड़बड़ कर दिया, ये रूट थर्टीन है, ये रूट थ्री, ये थ्री से कैंसिल कैसे हो जाएगा, तो यही आंसर रहेगा बच्चों, ये है answer one thirty root thirteen by three, है ना भाई। तो हम आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पर आए, क्या अगर समझ में आ गया है तो चलो अगला क्वेश्चन बताओ, क्वेश्चन नंबर थ्री। आज रेडियस ऑफ कर्वेचर की थोड़ी प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री है, समझ गए होंगे कई लोग तो, find radius of curvature, curvature previous question में at t equals to three second, तीन सेकेंड पर रेडियस ऑफ कर्वेचर बताइए जल्दी से फटाफट। तो हम भी देख लें भाई हमसे आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, हम सॉल्व कर पाते हैं कि नहीं। चलिए देखें, चेक करें, चेक करते हैं यार, तो हमसे फिर आना चाहिए यार, ऐसा बात नहीं भाई, हमें भी पढ़ाना आता है। तो ये वाला कंपोनेंट बच्चों दस हो जाएगा तीन सेकंड बाद, और ये हमेशा ही तीस रहेगा। रिजल्टेंट वैल्यू जो है वो इस डायरेक्शन में आएगी वी। और अगर मैं कहूँ कि ये एंगल इस बार अल्फ़ा है, <clears throat> थीटा भी बोल सकते थे, कोई बुराई नहीं है, अल्फ़ा लिया है, तो हमें जी का कौन सा कंपोनेंट चाहिए, परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट चाहिए। परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट देखिए, ये एंगल अल्फ़ा, तो बच्चा ये एंगल भी अल्फ़ा है ना, तो जी के दो कंपोनेंट करिए। जी का नॉर्मल एक्सेलेरेशन क्या आ गया, टेन कॉस अल्फ़ा, और ये किसके बराबर होता है, वी स्क्वायर बाई आर के बराबर। तो बच्चा पार्टी आर की वैल्यू क्या होगी, V square upon ten cos alpha होगी, और क्या होगी, और वी स्क्वायर की वैल्यू बोलो तो टेन और थर्टी का रिजल्टेंट है ना, तो कितना आ जाएगा, टेन का स्क्वायर बोलो हंड्रेड और थर्टी का स्क्वायर नाइन हंड्रेड अपॉन टेन। अब कॉस अल्फ़ा की वैल्यू रख देते हैं, जहाँ पर ये अल्फ़ा, ये टेन, ये वाला कंपोनेंट टेन और ये वाला थर्टी, तो वन बाई थ्री हो गया। तो कॉस अल्फ़ा की वैल्यू क्या आ गई, थ्री अपॉन रूट, ये वाला root three square plus one, root ten आ गया कि नहीं, क्यों बच्चों, सही है ना। तो देखते हैं क्या आता है। रेडियस ऑफ कर्वेचर की वैल्यू आती है यहाँ से, हम्म, इसको ब्रैकेट में बंद कर देते हैं और ये आ जाएगा थाउजेंड, थाउजेंड बाई टेन बचेगा हंड्रेड, तो ये आएगा हंड्रेड बाई थ्री रूट टेन। ये है आंसर रेडियस ऑफ कर्वेचर। ठीक है बच्चों, तो ये है रेडियस ऑफ कर्वेचर। देख लीजिए भाई, कोई डाउट आ रहा है तो बता दीजिए। हम्म। थोड़े दिनों बाद मैं सोच रहा हूँ थोड़ा लेट, अ, क्लास करने की, ले अभी तो नहीं, लेकिन देखता हूँ, कोशिश करूँगा कि अगर पॉसिबल हो पाया। अभी रंजन बाबू वाली डेरिवेशन भी करवाएँगे, आप निश्चिंत रहिए, लेकिन पहले रेडियस ऑफ कर्वेचर के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने दीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट है, अब उस तरीके का नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं, तो ज़रा ध्यान से सुनिएगा। एक सर्किल पर एक पार्टिकल कांस्टेंट स्पीड वी नॉट से ट्रैवल करता है। सर्किल का रेडियस है आर, सर्किल का रेडियस है आर। हम्म, बड़ा मज़ेदार, ये पार्टिकल ए, ये पोजीशन बी बता मान लेते हैं, ठीक है, और एक रेफरेंस फ्रेम जा रहा है वी नॉट स्पीड से, ठीक, मान लेते हैं ये रेफरेंस फ्रेम है एक्स। तो in the reference frame of R O, यार मेरे हिसाब से तो सही चल रहा है, in reference, reference frame of X, in reference frame of X find radius of curvature, find radius of curvature of curve on which particle move in this frame when part A particle is at A and B particle is at B. शुरू हो जाइए, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। ये बच्चों थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ डायग्राम, ये एक्स वी नॉट से इधर जा रहा है। मिश्रा जी गुड इवनिंग। तो फटाफट बताइए ज़रा साहब, है ना, कि आखिरकार जब इस फ्रेम से मेज़र करेंगे तो रेडियस ऑफ कर्वेचर ए और बी पर क्या होगा। हम्म। चलो चलो बताओ, फटाफट बताओ। ओके, तो मैं बताना शुरू करता हूँ और देखते हैं कितने लोग इस क्वेश्चन का आ, समझ पाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़, सबसे पहली चीज़ क्या सर ने सिखाया है? सर ने सिखाया है कि मैं स्टेप्स याद दिलाता हूँ तुमको। स्टेप है, सबसे पहले नेट वेलोसिटी निकालिए, नेट वेलोसिटी पहला स्टेप, फिर उसके परपेंडिकुलर एक्सेलरेशन निकालिए और उसको वी स्क्वायर बाई आर से इक्वेट कर दीजिए। यही तो बताया है। तो अब यही काम आपको एक्स फ्रेम से करना है। जरा चेक करिए पार्टिकल का एक्सेलरेशन कितना है इस साइड, अगर Circular Motion में पार्टिकल जा रहा है तो पार्टिकल अगर Circular Motion में बच्चों जा रहा है तो इस साइड पार्टिकल का acceleration V V naught square by R होगा। सहमत हैं? ठीक है।
और ये एक्सेलेरेशन होगा और वेलोसिटी तो वी नॉट है ही। तो अगर मैं इस फ्रेम से जाऊँ जो कि कांस्टेंट वेलोसिटी वी नॉट से स्ट्रेट लाइन में चल रहा है बच्चों, तो याद है जिस फ्रेम में जाते हैं उस फ्रेम की वेलोसिटी और एक्सेलेरेशन उल्टा करके जोड़ देते हैं। अब मेरा जो फ्रेम है इसका एक्सेलेरेशन तो जीरो है, तो जीरो में उल्टा करके जोड़ोगे तो कुछ आना ही नहीं है, जीरो ही रहेगा। लेकिन वी नॉट को उल्टा करके जोड़ोगे तो टू वी नॉट हो जाएगी वेलोसिटी की नहीं हो जाएगी, तो टू वी नॉट हो गई वेलोसिटी। जरा एक्सेलेरेशन में उल्टा करके जोड़ो तो एक्सेलेरेशन बोलो कि V naught square by R ही रहेगा, क्योंकि जीरो का उल्टा क्या जोड़ोगे यार। लो जी, उस फ्रेम में in x frame, in x frame दोनों चीज़ें आ गई जो मैंने वहाँ लिखी थी, तो हो गया, खत्म हो गया, क्वेश्चन ही खत्म। वी स्क्वायर बाई आर बराबर नए फ्रेम में रेडियस ऑफ कर्वेचर अगर मैं आर डैश मान लूँ तो देखिए आर डैश की वैल्यू कितनी आ रही है बच्चों, फोर आर। तो ये रहा आंसर, खटाक, हो गया, खत्म, खलास। ठीक है बच्चों, समझ में आया। चलिए आगे बढ़ते हैं। जब ये बी पर पहुंचेगा तो फिर से ट्राई करते हैं। बी पर वेलोसिटी वी नॉट होगी बच्चों, एक्सेलेरेशन इस साइड होगा V naught square by R. अब जरा एक्स फ्रेम में जाते हैं। एक्स फ्रेम में जाने पे वी नॉट का उल्टा करके जब जोड़ेंगे, वी नॉट का उल्टा करके जोड़ेंगे बच्चों, तो ये है वी नॉट और ये है वी नॉट का उल्टा करके जोड़ा तो रिजल्टेंट आ गया, रिजल्टेंट आ गया root two V naught, root two V naught, root two V naught. ठीक, ये आ गया। अच्छा, अब आगे बढ़ो, एक्सेलरेशन देखो का एक, अ, मतलब दोनों फ्रेम में एक्सेलरेशन सेम रहेगा, क्योंकि हम जिस फ्रेम में जा रहे हैं बच्चों उस फ्रेम का एक्सेलरेशन तो जीरो है। तो इस फ्रेम का अगर एक्सेलरेशन जीरो तो उल्टा करके अगर इसमें कुछ जोड़ोगे भी तो एक्सेलरेशन तो वी स्क्वायर बाई आर ही रहेगा, लेकिन वी नॉट को उल्टा करके जोड़ोगे तो वी नॉट इसमें एक और ऐड हो जाएगा, तो टोटल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, रूट टू वी नॉट हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, तो वो बना दी मैंने रूट टू वी नॉट। अच्छा, अब एक्सेलरेशन लिख देता हूँ। एक्सेलरेशन बच्चों कितना था, इस साइड था और कितना था V naught square by R. ये कैंसिल कर दो क्योंकि आपने रूट टू वी नॉट ले लिया। अच्छा, अब एक्सेलरेशन का कौन सा कंपोनेंट चाहिए याद करिए, ये 45 डिग्री है, परपेंडिकुलर कंपोनेंट चाहिए ना भाई नॉर्मल एक्सेलरेशन निकालने के लिए, तो परपेंडिकुलर कंपोनेंट निकाल लीजिए, वो कितना आएगा V naught square by R cos 45, तो ये आ गया नीचे वन बाई रूट टू। ये नॉर्मल एक्सेलरेशन को हमें इक्वेट करना होगा वी स्क्वायर बाई आर से, इस फ्रेम की वेलोसिटी। तो नॉर्मल एक्सेलरेशन है V square by root two R, ठीक है, V naught square by root two R, ठीक है। इस फ्रेम में पार्टिकल की वेलोसिटी है रूट टू वी, इसका स्क्वायर करो तो कितना आ गया two V naught square by R, two V naught square. अब मान लेते हैं इस फ्रेम में radius of curvature R dash है, तो ये आ गया आर डैश बच्चों, ठीक। तो V naught square V naught square हो गया कैंसिल। जरा आर डैश की वैल्यू बोलिए कितनी आ रही है, क्या ये वैल्यू रूट टू आर आ रही है, टू रूट टू आर आ रही है बच्चों, टू रूट टू आर।
वाह वाह क्या बात है। तो बच्चों बी पार्ट का आंसर थोड़ा आपने गलत निकाला था, बाकी तो सही निकाला था। बी पार्ट का आंसर है two root two R. Hub flix असर आपसे कोटा में कहाँ मिल सकते हैं बेटा? आप कोटा में Unacademy में मुझसे मिल सकते हैं, और कहाँ मिलेंगे? देखो चेक करो, रंजन बाबू ने टू रूट टू आर निकाल दिया, बिल्कुल सही, बढ़िया बात है, बहुत बढ़िया बात, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन बच्चों फ्रेम पर चेंज करने पर जो क्वेश्चन बनते हैं उनमें से एक। अब मैं आपको रेडियस ऑफ कर्वेचर का फॉर्मूला बताने जा रहा हूँ, expression of radius of curvature. ये थोड़ा टफ है भाई, है ना, बर्दाश्त ना हो तो फाइनल एक्सप्रेशन रट्टा मार लेना। तो expression of radius of curvature पहले ही बता दे रहा हूँ, ऑफ अ कर्व, कर्व की इक्वेशन दी गई है, इक्वेशन ऑफ कर्व हमको गिवन है, equation of curve is given, ठीक है, इसकी इक्वेशन गिवन। और हमसे पूछा जा रहा है कि अगर इक्वेशन गिवन है तो आप हमें बताएँ कि रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगी किसी भी पॉइंट पर। तो ध्यान से सुनिएगा, रेडियस ऑफ कर्वेचर की मैं डेफिनेशन आपको बताने जा रहा हूँ। क्या है डेफिनेशन याद करिए, मैं पहले ही बता चुका हूँ, लास्ट क्लास में बताई थी। मान लीजिए बच्चों ये है एक्सिस, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, नाम तो सुना ही होगा। और यहाँ पर कोई कर्व है, इस जगह कोई कर्व है, ऐसा ये कोई कर्व है, ठीक। मुझसे कहा गया है इस पॉइंट की रेडियस ऑफ कर्वेचर बताइए। तो मैं क्या करूँगा, मैंने जो सिखाया है मैं वो करूँगा भाई। मैं कहूँगा यहाँ से नॉर्मल ड्रॉ करिए, यहाँ से नॉर्मल ड्रॉ करिए, कर दिया ये नॉर्मल ड्रॉ, ठीक है। अगर ये, अच्छा यहाँ पर टेंजेंट भी ड्रॉ कर दीजिए लगे हाँ तो भाई, यहाँ पर टेंजेंट ड्रॉ करिए और यहाँ पर टेंजेंट ड्रॉ करिए इस जगह। अगर ये बच्चों एंगल, ध्यान से सुनना मेरी बात को, डी थीटा है, ठीक है, और वाइट वाली टेंजेंट जो है वो यहाँ से थीटा एंगल बना रही है। वाइट वाली टेंजेंट कितना एंगल बना रही है, थीटा एंगल। तो ग्रीन वाली टेंजेंट यहाँ से कितना एंगल बनाएगी, क्या कह सकता हूँ थीटा प्लस डी थीटा, क्योंकि ये नॉर्मल, ये टेंजेंट, ठीक, ये नॉर्मल और ये टेंजेंट। ये अगर एंगल 90 है और ये वाला एंगल भी 90 है तो जाहिर सी बात है ये जितना घूमेगा उतनी ही टेंजेंट घूमेगी। ये तो अपन ने बात की थी ना, रेड सेंटर ऑफ कर्वेचर के केस में ओमेगा we और ओमेगा आर बराबर होता है, तो रेडियस जितना घूमेगा पोजीशन वेक्टर जस्ट डी एक्स। ऐसे ही ये पॉइंट होगा वाई, तो ये पॉइंट होगा वाई प्लस डी वाई, y plus d y, ठीक। हम्म, अभी तो लैग नहीं हो रहा बच्चों, अब ठीक है। तो ये y, ये y प्लस डी वाई, ये x, ये x प्लस डी एक्स। अच्छा, मान लेते हैं ये कर्व की लेंथ इस जगह डी एस है, कितनी है बच्चों, लेंथ कितनी है, डी एस। अब जरा ध्यान से सुनना, थोड़ा जूम करा, जूम करके देखो इसको। ये है डी एस, ये है डी एक्स, तो यहाँ बनाया डी एक्स, और ये है डी वाई, और इसी एंगल को तो हम थीटा बोल रहे हैं बच्चों, क्लियर। ये है डी एस, ये है डी एस, तो ये है, ये लेंथ है डी एक्स देखो, और ये लेंथ है डी वाई, और ये एंगल देख लीजिए कितना है, theta, theta plus d theta वाला रिपीट कर देता हूं बेटा, देखो जरा ध्यान से, ये ठीक और ये 90 डिग्री का एंगल बना रहे हैं। तो अगर मैं आपसे बोलूं बच्चा ये थीटा है, ध्यान से सुनना, ये थीटा है तो ये एंगल 90 माइनस थीटा होगा, ये एंगल 90 माइनस थीटा होगा, और ये 90 है क्योंकि ये टेंजेंट और नॉर्मल का केस है, तो ये भी थीटा होगा कि नहीं होगा। तो इसी तरीके से अगर ये थीटा प्लस डी थीटा हुआ, अगर ये और इसको देखें, ये है ग्रीन वाला और ये है ग्रीन वाले पे टेंजेंट, तो अगर ये angle theta plus d theta इसी तरीके से, तो ये वाला एंगल भी तो वही होगा थीटा प्लस डी थीटा। जैसे मैंने अभी प्रूफ किया ये थीटा तो ये एंगल थीटा, वैसे ही ये थीटा प्लस डी थीटा तो फिर ये वाला एंगल भी थीटा प्लस डी थीटा। अभी समझ में आया बेटा? ठीक, चलिए रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या है, ये वाली डिस्टेंस है। तो मुझे एक फॉर्मूला बताया था गुरुजी ने, क्या बताया था, arc upon radius, arc upon radius equals to angle d theta आ गया, ठीक है। तो मुझे रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालनी है बच्चों, तो क्या चाहिए, मुझे चाहिए D S by D theta. जरा प्रिपरेशन कर लेते हैं D S by D theta निकालने की, ठीक। D S by D theta निकालना है हमको, तो हमारा काम बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा, ठीक। डी एस की वैल्यू क्या है, अब ये भी देखो जरा ट्राइंगल से कितनी है डी एस की वैल्यू, यहाँ इस ट्राइंगल में, राइट एंगल ट्राइंगल में under root d y square plus d x square है कि नहीं है, ठीक। बचा डी थीटा। अब गुरुजी ये डी थीटा कैसे निकालें, तो बड़ी टेढ़ी खीर है भाई, मगर डी थीटा निकालने का तरीका है ये कैसे, कि देखो कैसे, टेन थीटा की value d y by d x, ये तो पता ही है भाई, टेंजेंट का slope d y by d x होता है। अब जरा इसको एक बार डिफ्रेंशिएट करो, देखो क्या आता है, sec square theta d theta, आ, मिल गया।
D of d y by d x, d of d y by d x, d differential element वाला डेरिवेटिव याद करो यार। अच्छा, दोनों को एक्स के रिलेटिव करना है तो फिर एक्स से डिवाइड कर दो आप। तो यहाँ से बच्चों d theta by d x की वैल्यू आ जाती है। कितनी आती है? D theta by d x की वैल्यू आती है d two y by d x two, d two y by d x two upon sec square theta, upon sec square theta. आ रही है कि नहीं आ रही है? ठीक है। अच्छा, डी एक्स को इधर ले जाओ, ये भी कर सकते हो। चलो इस वैल्यू को वहाँ पर पुट करने जा रहा हूँ, देखते हैं क्या आता है। ठीक है, चलिए साहब पुट करते हैं। तो बच्चों ये आया, ध्यान देना जरा, d y by d x d y square plus d x square, ये आया, ठीक है, डिवाइडेड बाई डी थीटा की value d two y by d x two, ठीक, और ऊपर आ गया sec square theta into d x. Check करो भाई, यही तो आया, देखो तसल्ली से, नीचे डी एक्स आएगा, सॉरी डी एक्स जो है वो नीचे आएगा, देख लीजिए भाई, यहाँ पर डी एक्स ऊपर है, डी थीटा की वैल्यू यहाँ पर ये वाली वैल्यू पुट करो तो ये वैल्यू लिख दी। अब one upon sec square theta लिख दिया, सेक स्क्वायर थीटा ऊपर, अगर डी एक्स को ऊपर आना तो डी एक्स यहाँ आ गया। यहाँ तक क्लियर। अब मैं इसको यहाँ से उठा रहा हूँ कॉपी और अगले वाले पे पेस्ट करूँगा। हम्म, गड़बड़ कर दिया मामला, फिर से कॉपी करता हूँ, पेस्ट, ये लीजिए साहब, ये आ गया। आप ज़रा ध्यान दीजिए भाई, फिर से आर की वैल्यू डी एक्स से डिवाइड कर दीजिए भाई, ये क्या आया, one plus d y by d x का होल स्क्वायर, ये आ गया, ठीक। अच्छा, सेक स्क्वायर थीटा को, सेक स्क्वायर थीटा हमारे पास अगर मैं डिवाइड करूँ तो सेक स्क्वायर थीटा को क्या लिख सकता हूँ, one plus tan square theta लिख सकता हूँ। तो मैंने लिख दिया one plus tan square theta, ये लीजिए साहब, डिवाइडेड बाय बोलिए बच्चों d two y by d x two, ठीक। अच्छा, टेन थीटा क्या था याद दिलाता हूँ, tan theta d y by d x था, तो ये फिर और क्या आ गया जल्दी बोलो फटाफट, ये आया root one plus d y by d x का होल स्क्वायर, और यहाँ पर फिर से one plus d y by d x का होल स्क्वायर, divided by d two y by d x two. लो जी, आ गया फॉर्मूला। तो ये है रेडियस ऑफ कर्वेचर का famous formula, and that famous formula is one plus d y by d x का whole square to the power three by two divided by d two y by d x two. ये है रेडियस ऑफ कर्वेचर का फॉर्मूला। ठीक, ये फॉर्मूले को आपको ये इसका डेरिवेशन समझ में आए चाहे ना आए, इसका रट्टा मारना होगा ताकि कभी ज़रूरत पड़ने पे आप इसे यूज़ करके फटाफट आंसर निकाल सकें। तो Circular Motion बच्चों आज हुआ है ख़त्म। अब जल्दी से आपको Circular Motion का असाइनमेंट मिल जाएगा, तो आप Circular Motion के क्वेश्चन सॉल्व करिए। आप एस सी बी भी कर सकते हैं, आप है ना रूडो भी कर सकते हैं, आप अपने कोचिंग का मटेरियल भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। चलिए बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में वर्क पावर एनर्जी चैप्टर के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।